जय हिंद एवरीवन, स्वागत है हमारे इस चैनल पे आप सभी लोगों का। और जैसे कि आप लोग को पता है कि C I S F head constable ministerial का 30 तारीख से फिजिकल और Document होने वाला है, ठीक है। तो आप लोग को बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि SC ST का कास्ट certificate कैसे बनाएं, OBC कैसे बनाएं सेंट्रल लेवल का। तो इस वीडियो में इसी टॉपिक पर बात आज करने वाले हैं। सारा कुछ आपका जो है डाउट क्लियर हो जाएगा, एक भी आपको डाउट नहीं रहने वाला है। और इस वीडियो को देखने के बाद सारा स्टूडेंट का डाउट क्लियर, और आप एक से दो दिन में मात्र बना सकते हैं अपने ज़िला से और ले जा सकते हैं। तो आपको किस तरह से बनवाना स्टेप बाय स्टेप, बस ज़्यादा मिनट का वीडियो नहीं है, ये वीडियो आपको लाइव बदल सकता है, ठीक है, और आपको रिजेक्ट होने से बचा सकता है। तो देखिए इसमें क्या होता है कि सबसे पहले एक फॉर्मेट मिलता है, ठीक है। ऑफलाइन में इसे ये बनता है SC ST, और ऑनलाइन से भी बनता है, लेकिन वहाँ पे जो सेंटर पर का जो मांग है वो ऑफलाइन है, जो कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन में उसका फॉर्मेट दिया हुआ है, ठीक है। तो वो हम नोटिफिकेशन भी दिखाएंगे। तो पहले ले जाना है क्या क्या, मैं आपको ये बता देता हूँ। तो पहले वो वाला फॉर्मेट भर के ले जाना है जो हम आपको बताएंगे, ठीक है। पहला हो गया फॉर्मेट, ठीक है, और दूसरा हो गया एक आधार कार्ड का फोटोकॉपी, और तीसरा हमारा हो गया एक OBC अपना स्टेट वाला जाति प्रमाण पत्र, ठीक है। और चौथा हो गया एक एप्लीकेशन लिखना है जिसके पास से भी वेरिफिकेशन कराएंगे। अगर जब डीएम से वेरिफिकेशन कराते तो डीएम का एक एप्लीकेशन लिखना पड़ेगा, या एसडीओ से कराते तो एसडीओ को एक एप्लीकेशन लिखना पड़ेगा। लेकिन आपको रेवेन्यू ऑफिसर से नहीं कराना है, जो OBC बनाता है ना का ये, ये स्टेट लेवल का अपना जाति प्रमाण पत्र, उससे आपको नहीं करवाना है, ठीक है। नहीं तो वहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है कि आप किसी से भी करवा सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, डीएम, एसडीओ हो या डिप्टी हो, प्रेसिडेंसी हो, लेकिन आपको रेवेन्यू ऑफिसर से नहीं करवाना है, तहसीलदार रैंक का हो जो। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि कैसा होता है certificate. तो फ्रेंड्स देखिए वो जो फॉर्मेट है वो आ चुका है, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि the form of certificate to be to be produced by schedule caste and schedule tribe candidate applying for appointment और to posts under the government of India, ठीक है। और ये इसको आपको भरना है, ठीक है। ये शायद इसमें दो पेज का है, लेकिन हम आपको डिस्क्रिप्शन में इसका काट छाट के एक पेज में आपको पूरा दे देंगे, ठीक है। और वही आपको निकलवा के भर के, और जो जो मैं आपको बताया तीन चीज़ एक्स्ट्रा आपको लेकर के और प्रिंचर मार के जाना है डीएम के पास, एक सिग्नेचर मुहर मारा के आपको बस हो गया। और क्या, अब कुछ नहीं करना, बस इतना ही काम था। ये देखिए SC ST के लिए हो गया फॉर्मेट, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है SC ST के लिए फॉर्मेट। ये देखिए नीचे में इसका जस्ट OBC के लिए दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे देखिए यह देखिए दिया हुआ है ना OBC other backward classes candidates, ठीक है। The form of certified certificate to be to be produced by other backward classes candidate applying for appointment to post under the government of India. और इसमें भी आपको वही भरना है जो आपको ऊपर में भरना है, बस मैं आपको ऊपर वाला ही बता देता हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है।
और इसमें सिर्फ एक चीज़ एक्स्ट्रा आपको भरना है, ठीक है। देखिए ये भरना है आपको एक चीज़ एक्स्ट्रा, Resolution number यहाँ पे डालना है और उसका Date डालना है, वहाँ पे दिया रहेगा, ऐसे हम डिस्क्रिप्शन में अगर जो कोशिश करेंगे दे देंगे, ठीक है। और बस वहाँ यहाँ पे अपना वही है भी अपना State हो गया, डिवीज़न हो गया, मोहल्ला, यही सब जो ऊपर हम बता रहे हैं वही, ठीक है। और इसको भी आपको जा कर के डीएम से आपको साइन और मुहर करवा लेना है, ठीक है। और क्या क्या लेकर के जाना पड़ेगा डीएम के पास वो हम आपको बताएं तीन चीज़, फिर से आपको दिखला देंगे उसको एप्लीकेशन किस तरह से होगा। तो देखिए इसको भरा तो हम आपको बताते हैं कि किस तरह से भरना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे देखिए नाम लिखना है, ठीक है। श्री या श्रीमती कुमारी जो भी आप होंगे वो अपना नाम यहाँ पे लिख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अपना पिता का नाम लिखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आता है विलेज या टाउन, यहाँ पे लिखना है उसका नाम कि आपका विलेज में आता है या टाउन में आता है, कौन सा उसका नाम लिखना है। उसके बाद आता है अपना डिस्ट्रिक्ट का, ठीक है, अपना ज़िला का नाम लिखना है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आप State से हैं तो State का नाम यहाँ पे लिखिएगा। अगर आप यूनियन टेरिटरी से यानी यूटी से हैं तो अपना केंद्र शासित प्रदेश से हैं तो यहाँ पे केंद्र शासित प्रदेश का, या राज्य है तो राज्य का नाम लिखिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर जो आपको लिखना है, फिर उसके अगला स्टेप में यहाँ पे देखिए आपका कास्ट लिखना है, ठीक है। अगर जो आप SC से बनवा रहे हैं तो आप SC लिखना है, ठीक है। और ब्रैकेट में अपना जात दे देना है, ब्रैकेट में इस तरह से अपना जात दे देना है जो भी जिसमें भी आप आते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर जो आपको ST के लिए बनवाना है तो आप ST लिख देंगे और वहाँ पे अपना जात लिख देंगे, तो मतलब दोनों का फॉर्म वही है, ठीक है। SC हो गया और ST हो गया, ठीक है, दोनों को इसी फॉर्म से भरा जाएगा, ठीक है। दोनों के लिए यही फॉर्म एक ही है, इसी को बना करके आपको ले जाना है। अब इतना भर लेने के बाद आपको नीचे आना है डायरेक्ट, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लिखा है वो दो नंबर में इसी का भाग है, दो नंबर आपको नहीं भरना, दो नंबर सिर्फ वही भरेगा जो मतलब जिसका होम एड्रेस और करेंट एड्रेस दोनों अलग है। जैसे आपका घर कहीं और है लेकिन आप रह रहे हैं कहीं और, पढ़ाई कर रहे हैं, और आप जहाँ पढ़ाई कर रहे हैं वहीं से बनवाना चाहते हैं उसी का एड्रेस है, तो आप यहाँ पे भरिएगा। यहाँ पे क्योंकि देखिए लिखा हुआ है, ठीक है, migrate from one state unit territory administrator to another, मतलब एक State से दूसरे State के लिए, ठीक है। तो ये आप समझ गए। और आप जहाँ पे रहते, आपका जहाँ घर है मतलब आपका होम डिस्ट्रिक्ट, वहीं का ज़्यादातर के लोग डालते हैं, तो वो आपको तीसरा नंबर का डालना है, ठीक है। देखिए तीसरा नंबर भरना है, दूसरा में आपको क्रॉस क्रॉस लिख देना है, क्रॉस क्रॉस सभी जगह पर, ठीक है। और यहाँ पे तीसरा में आपको फिर से वही डालना है, अपना नाम डालना है, फिर उसके बाद अपना विलेज या गांव का नाम, अरे टाउन का नाम, फिर उसके बाद अपना डिस्ट्रिक्ट और अपना State का नाम या यूनियन टेरिटरी का नाम। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको प्लेस दे देना, आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, उस डिस्ट्रिक्ट का नाम, अपना पता, मतलब आपका ज़िला कौन सा है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको Date देना है, जिस Date को आप जाएंगे डीएम के पास या एसडीओ लेवल के पास जमा करवाने के लिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे जिसके पास भी जाएंगे, अगर जो डीएम के पास जाएंगे तो वहाँ पे डीएम यहाँ पे साइन करेगा और वो अपना यहाँ पे मुहर मार देगा। एसडीओ के पास जाएंगे तो वो भी यही काम करेगा। बस हो गया आपका। ज़्यादा से ज़्यादा आपको वेट करने के लिए बोलेगा बाहर में, और दे देगा पंद्रह से बीस मिनट या एक से दो दिन लग सकता है, क्योंकि अभी टाइम है छः से सात दिन दस दिन है अभी टाइम, ठीक है। और किससे आपको करवाना है ऐसे तो मैं आपको बता ही दिया, डीएम और एसडीओ यही दोनों ठीक रहेगा। और आपको रेवेन्यू ऑफिसर से नहीं कराना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि तीसरा नंबर में revenue officer not below the rank of tehsildar. अगर जो आप रेवेन्यू ऑफिसर के तहसीलदार रैंक से करवाएंगे तो नहीं होगा मान्य, वहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आप ये ध्यान से सुन लीजिएगा। तो ऐसा कीजिए आप डीएम से ही करवा लीजिएगा, ठीक है, सबसे बढ़िया रहेगा। और इसके साथ में क्या क्या ले जाना आपको अब ये बताते हैं। फ्रेंड्स देखिए, उस एप्लीकेशन को भरने के बाद अब आपको एक पत्र लिखना होगा जिसके पास से भी आप वेरिफिकेशन कराएंगे। जैसे सेवा में अगर जब डीएम के पास जा रहे हैं तो श्रीमान जिलाधिकारी, अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखना है, ठीक है। और फिर नीचे में लिखना है आपको विषय, विषय में लिखना है जाति प्रमाण पत्र जारी करने के संबंध में। फिर लिखना है आपको महाशय सविनय निवेदन यह है कि मेरा नाम, अपना नाम लिखना है, पिताजी का नाम, अपना पता, और मैंने CISF इतना में इतना में आप देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद ये सारा कुछ लिख करके और आपको ले जाना है क्या क्या इसके साथ। देखिए, एक आपका आधार कार्ड का फोटोकॉपी, एक जो अपना OBC बना होगा आपका State का उसका फोटोकॉपी, और एक अपना आवेदन पत्र ये वाला जो अभी हम बताएं आपको पढ़ करके, और एक जो ओरिजिनल वाला जो एक फॉर्मेट लेके जाना है, ठीक है। तो टोटल आप मिला करके चार आपको लेके जाना है प्रिंट मार करके, ठीक है। और डीएम के पास में बस तुरंत कर कर देगा। यहाँ पे अपना नाम लिख देना है, बीस प्रार्थी दे करके पिता का नाम, पता, डेट और सिग्नेचर, बस इतना ही आपको काम करना है यार। एक से एक, एक दिन में यार हो जाएगा ये तो, ठीक है। तो फिर से आपको दिखा देते हैं उसका फॉर्मेट, ठीक है। और बताए थे ना कि ये OBC के लिए कैसा था, तो बस OBC के लिए भी सारा यहाँ पे नाम, अपना विलेज, अपना डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे अपना सॉरी यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट होगा, अपना नाम होगा, यहाँ पे गांव होगा, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे State, यहाँ पर अपना कास्ट लिखना है, और यहाँ पे अपना Resolution number लिखना है जो कि डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे अपना Date लिखना है, किस Date को जारी Resolution हुआ था। उसके बाद यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट लेना है, फिर से यहाँ पे अपना State का नाम लिखना है, ठीक है। और बस फिर इसको भी उसी तरह से वेरीफाई करा लेना है जिस तरह से आपको ऊपर हम बताए थे SC ST के लिए, उसी तीन Document प्लस एक ये चार, डीएम के पास आपको चले जाना, आँख मूंद के आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो बस जल्दी से आप करवा लीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और स्टूडेंट को कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो, ठीक है। और ये वीडियो देखने के बाद आपको कहीं भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। मेरा वादा है, हम ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको दिखाएं, मैं को फिर से आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। देखिए एक सेकेंड, यहाँ पे लिखा हुआ है ऑफिशियल नोटिफिकेशन, तो उसी में दिया हुआ है ये फॉर्मेट, ठीक है। तो उसी से हम दिखा रहे हैं आपको। और ये दोनों फॉर्मेट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके अपना काम करवा सकते हैं। तो चलिए मेरा चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अच्छा लगा वीडियो तो। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।